तो Ramachandran Plot पढ़ने से पहले मैं यहाँ पे बेसिक ऑफ क्वाड्रेंट को डिस्कस करने जा रहा हूं, और ये बहुत जरूरी है क्वाड्रेंट्स को डिस्कस करना। और ये क्वाड्रेंट्स यहाँ नहीं, बहुत जगहों पे काम आता है। जब आप इकोलॉजी पढ़ते हैं वहां की बात आएगी, जब आप आगे फैक्स यानी फ्लोरेसेंस एक्टिवेटेड सेल सॉर्टिंग पढ़ते हैं वहां काम आएगा। बहुत जगहों पे ये क्वाड्रेंट सिस्टम जो है काम आता है। लेकिन इवन एंजाइम काइनेटिक्स जब आप पढ़ेंगे उसके ग्राफ में भी ये काम आएगा। तो जहां पे भी एक लीनियर ग्राफ की बात आती है ये क्वाड्रेंट सिस्टम घूम के आ जाता है, ठीक है। तो let's discuss here first that the basic quadrant system. और ये मैं बेसिक आपको बता चुका हूं कि हमारे पास चार क्वाड्रेंट होते हैं, ठीक है। और किसी को अगर याद हो तो अच्छी बात है, और नहीं भी याद हो तो और भी अच्छी बात है। मैंने बताया था क्या ग्राफ का बेसिक्स, कुछ इस तरीके से हमारे पास चार ग्राफ होते हैं, ठीक है। और जब इस चारों ग्राफ के ऊपर बातचीत करते हैं तो एक इस साइड पे जो होता है राइट, ये बीच में क्या होता है जीरो, हॉरिजॉन्टल एक्सिस को आप एक एक्स एक्सिस या कोई भी एक्सिस बोल सकते हैं, ठीक है। और ये जो है आपके पास वाई एक्सिस की बात हो जाती है, एंड ये कहानी जो है वो आप बेसिक तौर पे केस हो जाता है। अब ये एक्सिस इधर बोलते हैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस, मतलब ये वाला एंड जो है वो जीरो से राइट साइड में है तो ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस होगा। जीरो से लेफ्ट साइड में जाएंगे तो ये हो जाता है नेगेटिव एक्स एक्सिस, ठीक है। जीरो से ऊपर जाएंगे तो ये हो जाएगा पॉजिटिव वाई एक्सिस, जीरो से नीचे जाएंगे तो ये हो जाएगा नेगेटिव वाई एक्सिस। इसमें चार क्वाड्रेंट्स के ऊपर जब हम बात करते हैं तो सा-, चार क्वाड्रेंट का जो बेसिक हिस्सा है उसमें ये वाला क्वाड्रेंट होता है पहला, this quadrant is known as first quadrant. और ये मैं बता चुका हूं, अगर थोड़ा बहुत याद आ रहा हो तो। और याद आ रहा है? अरे बताए कि नहीं? ठीक, एंटी क्लॉकवाइज फर्स्ट क्वाड्रेंट के बाद सेकंड क्वाड्रेंट कौन आएगा? ये आएगा। और जो फोर्थ क्वाड्रेंट होगा वो ये वाला होगा। अब मैंने यहां पे जो है कुछ चीजों की बात करी थी, इस जीरो से जो दो रीजन अपर आएंगे और दो नीचे जो है लोअर आएंगे। तो अगर आप देखोगे तो ये भी अपर होगा और ये भी अपर होगा, यानी फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट अपर रीजन है और थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट लोअर रीजन है, ठीक है। अब इसी तरीके से जब इस जीरो से लेफ्ट साइड बात करोगे तो आपके लेफ्ट जो है वो सेकंड और थर्ड आएंगे और फर्स्ट और फोर्थ राइट आ जाएंगे, तो ये हो जाएगा अपर लेफ्ट रीजन।
सेकेंड अपर लेफ्ट और ये लोअर लेफ्ट आ जाएगा, और फर्स्ट जो है अपर राइट एंड फोर्थ जो है वो लोअर राइट, ठीक है। इन द शॉर्ट फॉर्म ये जो है अपर लोअर को बॉटम और टॉप भी कहा जा सकता है। अगर अपर लेफ्ट को कहीं पे टॉप लेफ्ट बोला जाए तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना। और लोअर लेफ्ट को कहीं पे बॉटम लेफ्ट बोला जाए तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ऐसे नाम भी हो सकते। शॉर्ट फॉर्म में कभी-कभी यहाँ पे जो है बोला जाता है अपर राइट को यू आर बोला जाएगा और अपर लेफ्ट को बोला जाएगा यू एल बोला जाएगा, लोअर लेफ्ट को एल एल बोला जाएगा और लोअर राइट को एल आर बोला जाएगा, ठीक है। ये कहानी। अब इसमें इन चारों क्वाड्रेंट में जो एक्स और वाई की वैल्यूज होती है वो अलग-अलग होती है। इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट जब इस जीरो से इधर की बात करते हैं तो जीरो से इधर और जीरो से इधर तो एक्स भी पॉजिटिव होगा और वाई भी पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो ऐसे केसेस में जब हम जीरो से इधर ये वाला जो क्वाड्रेंट की बात करते हैं, इन दिस अगर इसमें कोई वैल्यू आएगी तो इस पर्टिकुलर केस में जो हम बात करते हैं यहाँ पे एक्स भी पॉजिटिव होगा और वाई भी पॉजिटिव होगा, ठीक, एक्स भी पॉजिटिव होगा वाई भी पॉजिटिव होगा। और इसके बाद जो है अगर मैं सेकेंड क्वाड्रेंट की बात करता हूं यहाँ पे तो उसमें क्या माइनस होगा, देखो एक्स की तरफ देखोगे तो एक्स माइनस है और वाई की तरफ देखो तो वाई प्लस है, एक्स माइनस वाई प्लस है। एक्स को पहले लिखा जाता है और वाई को बाद में लिखा जाता है, तो इसको एक्स प्लस वाई प्लस को शॉर्ट फॉर्म में प्लस प्लस भी लिख सकते हैं आप, यानी एक्स प्लस वाई प्लस। इसमें एक्स माइनस वाई प्लस को लिख सकते हैं, माइनस प्लस शो कर सकते हैं। अब यहाँ पे जब लोअर लेफ्ट की बात करें तो इसमें दोनों ही नेगेटिव होते हैं। In this region your x is going to be minus and y is going to be minus, that is going to be minus minus, ठीक है। एंड एग्जैक्टली जब यहाँ पे बात करते हैं तो ये जो आपका फोर्थ क्वाड्रेंट है इसमें जो है आप शो करोगे तो क्या आएगा, ये जो है आपके पास x जो है देखोगे यहाँ से राइट, ये देखो प्लस है और नीचे की तरफ है तो y minus, that is plus minus, चार ही हो गए, plus plus minus plus minus minus plus minus, ठीक है। अब इस एक्सिस पे x और y की जगह कुछ और एक्सिस भी हो सकते हैं, इट इज नॉट नेसेसरली कि आप हमेशा x और y को करो। जैसे यहाँ पे जो चार क्वाड्रेंट है, that first quadrant, second quadrant, third and fourth quadrant, that upper right, upper left, lower left, lower right. अब इसमें x और y की जगह अगर मैं इसको a और b भी लिख सकता हूं तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप लिखते a plus b plus, second quadrant में लिखते आप देखो माइनस प्लस यानी a माइनस बी प्लस, यहाँ पे a माइनस बी माइनस और यहाँ पे a प्लस बी माइनस।
यही क्वेश्चन CSIR 4 नंबर में पूछा था, सेम यही ग्राफ देके ए और बी देखा था और बताया था कौन कौन सा जो है क्वाड्रेंट होगा, एग्जैक्ट क्वेश्चन। लेकिन वो क्वेश्चन फ्लोरेसेंस साइटोमेट्री में पूछा था, इसलिए फ्लो साइटोमेट्री में जब मैं बताऊंगा तो एग्जैक्ट यही क्वाड्रेंट यूज करूंगा और फिर मैं वहां याद दिलाऊंगा कि देखो मैंने ये बताया था, और फिर आप लोगों में से कई लोग ऐसे बिहेव करेंगे कि व्हाट इज दिस, हम क्या हर टॉपिक को हर यूनिट के लिए याद रखें, हम तो राजा महाराजा है, इसको यही पढ़ेंगे और यही भूल जाएंगे, यही तो हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। इसको जो है एग्जाम तक जरूर याद रखे रहना, क्वेश्चन इससे कई जगहों पे बन सकते हैं, कई अलग-अलग टॉपिक में मर्ज हो सकते हैं। अब सिर्फ ए बी और एक्स वाई ही नहीं, अब मैं इंटरेस्टिंगली जो है एक और चीज की बात करने जा रहा हूं। याद करो वो जो है दौरा, वो सारी चीजें जिसपे हम बात करते थे ऐसे कुछ टॉर्सन एंगल्स की, याद आ रहा है? एक हमारे पास मेन चेन की बात करते हैं और मेन चेन में हमने N C alpha C, N C alpha C ऐसा कुछ किया था और ये मैंने आपको बताया था, और इसमें बताया था कि कुछ बॉन्ड डाईहेड्रल एंगल्स होते थे। अगर जो है वो सी अल्फा सी के डाईहेड्रल एंगल की बात करें तो ये होता था साई, अगर एन सी अल्फा की बात करें तो ये होता था फाई, अगर एन और सी का होता था तो ओमेगा, और अगर सी अल्फा और सी बीटा या आर ग्रुप का होता था तो काई। ये कभी पढ़े हो क्या डाईहेड्रल एंगल? ये बढ़ाया जा चुका है, ठीक है। इसमें जो मेन चेन, इसमें जो काई होता है वो साइ-, जो साइड चेन के अलोंग है या मेन चेन के अलोंग है? काई, काई साइड चेन के, मेन चेन के अलोंग तो यही तीन है, और उस मेन चेन के अलोंग तीन में जो है जो रोटेशन अलाउड होता है वो किसके लिए होता है? फाई और साई के लिए। ओमेगा के लिए रोटेशन कैसा होता है? अलाउड रोटेशन या रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन है? रिस्ट्रिक्टेड रोटेशन है। और ऐसा क्यों? क्योंकि इसके पास पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है, ठीक है। अलाउड रोटेशन किसके पास है? फाई और साई के पास, ठीक है। तो ये देखोगे जरा ध्यान से, तो यहाँ पे देख, अगर आप देखोगे तो एन सी अल्फा सी, तो ये एन सी अल्फा में ये जो एंगल है ये 180 डिग्री रोटेट कर सकता है। मैंने इसको दिखा रखा है आपको पहले ही, अगर याद आ रहा हो तो मैंने थ्री डी का पूरा एक व्यू करके दिखाया था, याद है वो स्ट्रक्चर? भूल गए कि याद है? एटम्स का मैंने शो किया था, कई लोग भूल चुके होंगे, ठीक है, भूले हो ना? देखो ये वाला, ये ऐसे कुछ बताया था मैंने, सारी पॉसिबिलिटीज हो सकती है। प्लस सिक्सटी ट्वेंटी इसकी वैल्यू या तो प्लस में हो सकती है, जीरो से लेके प्लस में जा सकती है या तो माइनस में जा सकती है। There should be the plus zero से लेके प्लस वन एट्टी तक कोई वैल्यू हो सकती है या माइनस वन एट्टी से जीरो तक हो सकती है। ये पूरा रोटेशन जो है वो पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। अब मुझे एक चीज बताओ कि ये जो रोटेशन पॉसिबल है इसमें फाई और साई की वैल्यू जीरो से वन एट्टी डिग्री सिर्फ प्लस में होगी, माइनस में होगी या दोनों हो सकती है? दोनों हो सकती है।
दोनों हो सकती है ना भाई। तो अब एग्जैक्टली यहाँ पे फाई और साई के बीच में जो है एक बड़ा इंटरेस्टिंगली कहानी बन जाता है। तो अब बातचीत कर लेते हैं। तो एक केस आपके पास बनता है, अब उसी क्वाड्रेंट सिस्टम की बात करें तो जो हमने दो वैल्यूज, दो डाईहेड्रल एंगल, अलाउड एंगल की बात करी थी, C C alpha that is known as psi, क्या बोला मैंने, साई, और N C alpha that is going to be the phi, ठीक है। तो साई और फाई को यहाँ पे रखा गया, जो फाई की वैल्यू थी वो रखी गई वाई एक्सिस पे, ठीक है। साई और फाई का जो है एंगल बहुत बार लोग कंफ्यूज होता है, साई और फाई, ठीक है। तो यहाँ पे रखा गया साई और यहाँ पे रखा गया फाई, एक्स एक्सिस पे रखा गया फाई को और वाई एक्सिस पे रखा गया साई को, ये चीज ध्यान रहे। अब जैसे प्लस एक्स प्लस वाई था वैसे फाई और साई का भी केस बन जाएगा। अब एक्स और वाई भूल जाओ, अब अगर फाई इधर प्लस है तो इधर जो फाई होगा वो माइनस फाई होगा, ठीक है। अगर ये प्लस साई ऊपर है तो नीचे जो होगा वो क्या होगा, माइनस साई होगा। तो ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है इसमें फाई भी जो अगर मैं शो करूँ तो फाई पहले लिखेंगे क्योंकि एक्स एक्सिस पहले है, तो फाई और साई जो होगा वो दोनों कैसे होंगे, positive positive. In the second quadrant यहाँ पे फाई और साई कैसा होगा, phi is negative and psi is positive. What about this one, third quadrant, इसमें जब बात करते हैं तो इसमें फाई और साई क्या होगा, दोनों ही नेगेटिव होंगे। एंड उसके बाद जो है आपके फोर्थ क्वाड्रेंट लोअर राइट में क्या होगा, फाई और psi, phi positive psi negative. ये चार क्वाड्रेंट ही तो बनने वाले ना फाई और साई के, या तो फाई और साई दोनों ही पॉजिटिव पॉजिटिव हो, या तो फाई और साई जो है वो नेगेटिव पॉजिटिव हो, या फाई और साई दोनों ही नेगेटिव नेगेटिव हो, या फाई और साई पॉजिटिव नेगेटिव हो। First quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant, this is your case. ये मैंने बेसिक्स इसलिए बता दिया है क्योंकि मैं इसका आगे यूज करूँगा किस क्वाड्रेंट्स के लिए। फाई साई के चार जो पॉसिबल केसेस हो सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, एक इंटरेस्टिंग केस देखने की कोशिश करते हैं। तो मूविंग अहेड, अब यहाँ पे जो है टॉर्सन एंगल्स जो मैंने शो किया था, इनकी एक परमिटेबल वैल्यूज होती है हर स्ट्रक्चर्स के लिए, और उसी के ऊपर काम किया था एक बेसिक तौर पे हमारे साइंटिस्ट, इंडियन साइंटिस्ट थे जी एन रामाचंद्रन ने। आगे बढ़ने से पहले जो ये मैंने चार क्वाड्रेंट शो किए थे, अब इन चार क्वाड्रेंट्स को लेके एक पूरा का पूरा एरिया बनाया गया। इस एरिया में कुछ ऐसे रीजन्स थे जहाँ पे जो फाई और साई की वैल्यूज अलाउड थी, और कुछ ऐसे रीजन्स थे जो फाई और साई की वैल्यू डिसअलाउड थी, और कुछ ऐसे रीजन्स थे जहाँ पे पार्शियल अलाउड था। तो तीन रीजन्स आते हैं पूरे के पूरे प्लॉट में। रामाचंद्रन जो प्लॉट था फाई और साई के बीच में, उसमें कुछ ऐसे रीजन्स होंगे जो रीजन अलाउड रीजन होगा, कुछ ऐसे रीजन होंगे जो पार्शियल अलाउड होगा, ठीक है, पार्शियल अलाउड होगा और कुछ ऐसे रीजन होंगे जो कि डिसअलाउड होगा। अब ये कैसे समझ सकते हैं कि ये तीन रीजन कहते क्या, इसको आप इस स्ट्रक्चर से रिलेट कर सकते हैं। सॉरी, ये देखिए आपके पास सी अल्फा है। अब सी अल्फा से सी और सी अल्फा से जो है एन एच। इस स्ट्रक्चर को जरा ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश करिए। शायद आपको अभी थोड़ा पल्ले ना पड़े, लेकिन मैं इसको ड्रॉ करके दिखाऊंगा तो आप कहेंगे कि हाँ देखो पल्ले पड़ गए। तो जब इन जनरल केसेस अगर मैं एक नॉर्मल अमीनो एसिड की बात करता हूं तो देखो एन सी अल्फा सी, फिर एन सी अल्फा सी, ठीक है। एक कोई नॉर्मल अमीनो एसिड में जो एन सी अल्फा है यही एंगल आपका होता है फाई और सी सी अल्फा होता है साई। अभी यहां पे कुछ आप शो नहीं कर रहे हैं, सिर्फ एक जीरो जीरो डिग्री आपने रखी हुई है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं अगर इसी रीजन को इनलार्ज करके बताऊं, ठीक है, ये अभी जो है इसी रीजन को जरा इनलार्ज करके समझिए, इनलार्ज करके और एंगल की बात, तो ये देखिए एन के पास होगा, एन के पास होगा एच, ठीक है, N C O N H बोलते हैं, और फिर उसके बाद होगा सी अल्फा, और सी अल्फा के पास होगा एक तरफ एच दूसरी तरफ आर होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सी और सी ओ के पास होगा ओ। ये कहानी है, मैं सिर्फ इतना ही शो कर रहा हूं फाई और साई के लिए। और इसमें देखो ये जो लेवल है, यहां से ये वाला लेवल, इससे फाई और साई की जो वैल्यू है, यहाँ पे अगर फाई की वैल्यू की बात करोगे तो वो जीरो है, और यहाँ पे साई की वैल्यू की बात करोगे तो वो भी जीरो डिग्री है, दोनों ही जीरो डिग्री है ये स्ट्रक्चर में। अब इसके बाद जब हम थोड़ा सा और इंटरेस्टिंगली मैंने फाई को पॉजिटिव और साई को नेगेटिव रखने की कोशिश करी, ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर ये पॉजिटिव किया आपने, पॉजिटिव का मतलब अब कोई एक वैल्यू पॉजिटिव का मतलब इधर भागेगा और नेगेटिव का मतलब इधर भागेगा, ठीक है, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज कहानी है। अगर मैं फाई को पॉजिटिव कर रहा हूं, ठीक है, ध्यान देना, तो मैं सी अल्फा को कांस्टेंट रखा, ये मेरा एक जो मेन जीरो डिग्री वाला है वो ये चेन था, ठीक है। इससे जो है अगर मैंने 90 डिग्री नहीं, मतलब लगभग 70-80 डिग्री का 90 डिग्री कर दूंगा तो बवाल ही बच जाएगा। लेकिन मैं अगर प्रोटॉन को बोल रहा हूं कि प्रोटॉन पीछे है, मतलब बिलो द प्लेन है, और इधर की तरफ जो है वो आपके पास आर है फिलहाल के तौर पे। अगर मैंने जो एनएच ग्रुप यहां पे था उसको यहां से 80 डिग्री या 75 डिग्री इधर कर दिया एनएच, ठीक है, यहां से जो है देखो फाई की वैल्यू जो शिफ्ट हो गई, अब वो फाई की वैल्यू हो गई है दैट इज 80 डिग्री, और क्योंकि ये पॉजिटिव तरफ है तो मैं यहाँ पे फाई की वैल्यू पॉजिटिव शो करूंगा। सिमिलरली यहाँ पे जो साई की वैल्यू थी, जो मैं अगर प्रोटॉन को हटा रहा हूं जस्ट फॉर बेटर क्लैरिटी, तो ये जो सी अल्फा सी है ये इधर की तरफ शिफ्ट कर दिया मैंने, और ये उल्टा शिफ्ट किया तो आपने इसको माइनस एटी डिग्री कर दिया। This is your psi value, और ये हो जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ। जब ये प्लस हो और ये माइनस हो तो because of this, this two groups are going to strongly hinder each other.
ये दोनों बहुत ही स्ट्रॉन्ग हिंड्रेंस शो करेंगे कि नहीं करेंगे भाई? दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं? अब ये सब चीजें लिटरेचर में अवेलेबल नहीं है कि क्यों ऐसा डिसअलाउड अलाउड क्यों कह किया जा रहा है। अब आपको समझना पड़ेगा कि देखो किस तरीके से जो है ये इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, तो ये जो है बहुत ज्यादा स्ट्रिक्टली डिसअलाउड, जिसकी वजह से अगर आप ये देख पा रहे हो तो क्या ये वैल्यू परमिटेबल है या डिसअलाउड वैल्यू है? डिसअलाउड वैल्यूज है। ये फाई और ये साई की वैल्यू अलाउड रीजन नहीं है, ये डिसअलाउड है, मतलब यहाँ पे कोई स्ट्रक्चर अलाउड नहीं करेगा। तो इस केसेस में जहां पे आप देखोगे फाई की वैल्यू जब पॉजिटिव हो और साई की वैल्यू जो है नेगेटिव हो, तो वो ज्यादातर रीजन डिसअलाउड रीजन में फॉलो करते हैं। और ऐसे ही अब इसको निगेटिव की बात करोगे तो ये थोड़ा निगेटिव, ये निगेटिव या वो पॉजिटिव, कुछ इस तरीके से अलग-अलग फाई और साई की ये पूरा घूम सकता है, ये घूम सकता है, और इस रोटेशन पे जो है फाई और साई की कुछ वैल्यूज आएंगी। तो फाई की कुछ वैल्यूज होगी प्लस माइनस वन एटी डिग्री में से कोई भी हो सकता है, और साई की भी प्लस माइनस वन एटी डिग्री कुछ भी हो सकता है। और इनमें से सारे के सारे वैल्यूज जो है वो अलाउड होंगे कि कुछ अलाउड होंगे, कुछ डी अलाउ डिसअलाउड होंगे और कुछ पार्शियल अलाउड होंगे, ठीक है। ये केस आपके साथ बनेगा, ठीक है। और बेटा हिमानी, आपको तो मैं तीन चार क्लासेस से देख रहा हूं कि हर पंद्रह मिनट में जो है मैम की क्लासेस में मैम बस आज पढ़ने के लिए हो गया। मैं आपको बताऊंगा नहीं एक बार फिर से, ये मैं हर बच्चे का नोटिस कर रहा हूं कौन कहां कितनी क्लासेस में पढ़ रहा है और कितना जो है वो मेहनत कर रहा है। सर प्लीज एक बार फिर समझा दो, पढ़ने का इच्छा तो होती नहीं, आधा ध्यान तो व्हाट्सएप पे फेसबुक पे बैठा हुआ है कि कब क्लास छूटे कब फटाफट चले यहां से। अभी मेरे लिए भी बैठ रहा होगा, बोल नहीं पा रहे, बस बात इतनी सी है कि मेरे साथ भी वही इच्छा, मेरे साथ तो और दबाव रहता है, ठीक है, बस खाली डर के मारे बोल नहीं पाते हो, और नाम मुझे याद हो जाता है। हरकतें ऐसे बिल्कुल मत करिए, किया करिएगा क्लासेस में तो बिल्कुल नहीं। अब यहाँ पे जो है आपके पास सी अल्फा था, एक बॉन्ड जो ऐसे था, ये बॉन्ड जब प्लस एटी डिग्री ऐसे आ जाएगा, दूसरा बॉन्ड जो पहले ऐसे था अब वो माइनस एटी डिग्री ऐसे आ जाएगा। तो अब इस तरीके से दोनों बॉन्ड को सोचने की कोशिश करो ग्रुप्स के साथ। वैसे तो मेरे पास कोई ऐसा ग्रुप है नहीं, बट मैं दो पेन के तौर पे समझाने की कोशिश करूं। पहले अगर इन दोनों के टिप को जो है इस तरीके से लेके चलो, it is like C alpha जो है टिप है, दोनों तरफ ये ग्रुप्स है, तो ये कुछ ऐसा था जीरो डिग्री। अब अगर ये प्लस एट्टी डिग्री कुछ ऐसे चला गया, ये माइनस एट्टी डिग्री कुछ ऐसे चला जाएगा, तो इन पे जो अब ये यहाँ पे पास आएंगे, इसके पास जो बल्कि ग्रुप होगा और इसके पास जो बल्कि ग्रुप्स होगा, ये दोनों टकराने लगेंगे, जिससे ये जो एंगल अभी रोटेट हुआ था ये पॉसिबल ही नहीं होगा, ठीक है। तो फाई और साई की हर वैल्यू पॉसिबल नहीं हो सकती, उसी को शो किया जा रहा है, ठीक है। तो चलिए चलने की कोशिश करिए। और मुझे याद रहे कि मुझे, मैं उन लर्नर्स को बता दूं कि मैं बड़ा खतरनाक हूं नाम के मामले में, मेरे को हमेशा नाम याद रहता है। लाइफ में कभी भी मेरे से टकराओगे ना, कभी भी पर्सनली टकराओ, प्रोफेशनली टकराओ, कल को जो है सर ऐसा है वो कर दो, मुझे हमेशा याद रहेगा, ठीक है, कि आपने क्या हरकतें करती थे आप पढ़ाई करते हुए। इसलिए अपनी इमेज को सही करके रखना, खासकर मेरे लिए, अगर लाइफ में कभी मेरे से दोबारा इंटरेक्ट करना चाहते हो तो।
एज अ गुड स्टूडेंट आप रहोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मैं आपकी इमेज को वैसा ही रखूंगा माइंड में कि आप एक जेन्युइन और लर्नर है, तो अच्छा लगेगा। क्योंकि क्वालिफाई ना क्वालिफाई वो तो अलग बात है, उसका कोई मुद्दा ही नहीं है। मेहनत कितनी करते हो ये डिफाइन कर, ये डिफाइन करता है कि आप कितने स्ट्रॉन्ग एस्पिरेंट्स हैं। फिलहाल के तौर पे रामाचंद्रन या जी एन रामाचंद्रन एक इंडियन साइंटिस्ट थे और उन्होंने ही इस पूरे के पूरे फाई और साई वैल्यू को इवेल्युएट किया और बताया कि कौन सी वैल्यूज अलाउड हैं और कौन सी डिसअलाउड है और जो है कौन सी पार्शियल अलाउड है। तो way to visualize energetically allowed region for the backbone dihedral angles. याद रहे बैकबोन को हम मेन चेन भी बोलते हैं, ये साइड चेन के लिए नहीं है, मेन चेन के लिए है। मेन चेन को ही बैकबोन बोलते हैं, इसीलिए ये कहानी जो है वो आ जाती है। मेन चेन के लिए बोला जाता है, बैकबोन के लिए बोला जाता है। एंड नाउ द डाईहेड्रल जो है मेन चेन में वो भी जो अलाउड है वो फाई और साई होता है। इसके बाद उन्नीस में यानी 1963 में G N Ramachandran, C Ramakrishnan and the V Sai Sekharan, तीन साइंटिस्ट थे। सिर्फ हम ज्यादातर रामाचंद्रन की बात करते हैं, लेकिन उनके कलीग्स के तौर पे रामाकृष्णन और साई शेखरन भी थे जो कि उस प्लॉट में मदद किए थे, क्योंकि मेन ऑथर यही थे तो ज्यादातर नाम जी एन रामाचंद्रन का ही होता है। एंड इन्होंने जो है इस स्ट्रक्चर के थ्रू बीटा सीट्स हो या अल्फा हेलिक्सेस हो, इनको डिटरमाइन करने का एक फाई और साई की वैल्यू बताई। उन्होंने बताया कि अगर फाई और साई की ये वैल्यू होगी तो ये, ये वाला स्ट्रक्चर होगा। To determine the secondary structure और द हेलिक्स शीट और द टर्न, उन्होंने फाई और साई की वैल्यू बताई। तो बीटा शीट्स और alpha helixes determine the allowed region, कि उनका जो, जो स्ट्रक्चर थे उनकी वैल्यूज को लिया कि अच्छा अल्फा हेलिक्स में ये वैल्यूज है, ये अलाउड है, ये अलाउड है, उस तरीके से उन्होंने एक अलाउड रीजन को फॉर्म किया। याद रहे कि रामाचंद्रन प्लॉट से it is possible, I repeat, it is possible to conclude that peptide is composed of, peptide is composed of, ये रामाचंद्रन प्लॉट से पता चल सकता है कि कोई peptide entirely D amino acid का है तो आप बता सकते हो कि ये डी अमीनो एसिड का प्लॉट है या एल अमीनो एसिड का प्लॉट है। उसके बाद एंटायरली एल अमीनो एसिड का है तो बता सकते हैं। साथ में अगर वो अल्फा हेलिक्स है तो बता सकते हैं कि अगर वो हेलिक्स है तो भी, अगर वो बीटा शीट है तो भी, और अगर वो टर्न है तो भी। तो ये सारी चीजें रामाचंद्रन प्लॉट से बताई जा सकती है कि आपका जो पेप्टाइड है वो डी अमीनो एसिड से बना है तो एल अमीनो एसिड से बना है तो उसमें हेलिक्स है कि नहीं है, उसमें टर्न है कि नहीं है, उसमें शीटा बीटा शीट है कि नहीं है, ये सब कुछ प्रिडिक्ट किया जा सकता है रामाचंद्रन प्लॉट से। ठीक है, ये चीज जो है वो आपके पास हो जाती है। अब इसके आगे बात करने की कोशिश करते हैं तो फिलहाल के तौर पे अब कौन कौन सा केस लेके चलेंगे। अब यहाँ पे रामाचंद्रन जी ने ये ऐसा प्लॉट बना के दे दिया था। ये देखो आपके पास फाई वैल्यू रखा था एक्स एक्सिस पे और साई वैल्यू रखा था वाई एक्सिस पे, जीरो प्लस फाई सबकी चीज आ जाएगी। ठीक है, फिलहाल के तौर पे अब मैं क्वाड्रेंट की बात करूं तो क्वाड्रेंट में अब क्या बार बार बताऊं यार, ये कोई बताने वाली चीज है क्या? ये क्वाड्रेंट है, अपर राइट हो जाएगा, ये अपर लेफ्ट हो जाएगा, ये लोअर लेफ्ट हो जाएगा, ये लोअर राइट, छी टाइप का कॉन्सेप्ट है। अपर राइट है तो दोनों वैल्यू फाई और साई यहाँ दोनों पॉजिटिव होंगे, लोअर लेफ्ट है तो फाई नेगेटिव होगा, साई पॉजिटिव होगा, यहाँ पे दोनों नेगेटिव होंगे, और यहाँ पे फाई पॉजिटिव होगा, साई नेगेटिव। क्या ये सब, ये सब बताने वाली चीज है? नहीं, इतने देर से यही तो बता रहा हूं कब से। अब इसमें व्हाइट रीजन जो आप देख रहे हो इस प्लॉट में इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है, तो रामचंद्रन जी ने कहा कि not every angle of the phi and psi is allowed one. तो the white region, this region, this white region you are getting here is the disallowed region. This region is a disallowed region, means कि अगर फाई, ये जरा सा देखो, अगर फाई की वैल्यू पॉजिटिव और साई की वैल्यू नेगेटिव है तो इस रीजन में कोई स्ट्रक्चर होता ही नहीं है। और वो मैं शो करके भी दिखाया, जब फाई पॉजिटिव हो रहा था, साई नेगेटिव हो रहा था, ऐसे ही तो था, और ऐसे आ करीब आ रहे थे तो इतना रिपल करते हैं कि इस रीजन में देखो अलाउड रीजन है ही नहीं, सब डिसअलाउड है। Here red region shows the allowed region and the yellow region shows partial allowed region. White region ये बताता है कि वो डाईहेड्रल एंगल, मतलब अगर मैं यहां पे देखो जीरो शो कर रहा हूं तो इस जीरो से अगर आप ऊपर बढ़ रहे हैं, आपके पास जो है इस, इस रीजन में बात करेंगे प्लस ट्वेंटी प्लस या कुछ ऐसे रीजन में, तो ये वैल्यू कहेंगे कि डिसअलाउड है, ये वैल्यू डिसअलाउड है, ये डिसअलाउड है, ये डिसअलाउड है, ये डिसअलाउड है। Yellow region is like partial allowed, red is like जो है अलाउड रीजन, जहां पे अलाउड होगा। तो ये कहानी जो है वो आपके साथ बनती हुई नजर आती है। तो जी एन रामचंद्रन के बारे में बताया गया कि भैया व्हाइट रीजन कहता है, white region where atoms are very too close. जब व्हाइट रीजन कहता है जब एटम्स जो हैं phi psi C alpha C बहुत क्लोज हो तो वो क्या करेंगे, स्टीरिकली डिसअलाउड होंगे। स्टीयरिकली मतलब स्टीयरिक हिंड्रेंस, जो उनका क्लाउडी रीजन है ऑर्बिटल्स का, they are going to hinder each other. ठीक है, अगर बहुत मोटा आदमी ऐसे बैठ जाएगा तो हिंडर नहीं करता रहेगा, हट भाई मेरे को बैठने दे, जगह नहीं मिल रही। ठीक है, तो एक एटम बोलेगा बहुत जगह, दूसरा बोलेगा नहीं जगह, और एक दूसरे को अलाउ ही नहीं करेंगे। तो ये स्टेरिकली डिसअलाउड का कॉन्सेप्ट आ जाएगा। The red region there is a no steric interference. Red region आप समझ लीजिए कि आप जैसे मेट्रो की कहानी बात करिए तो मेट्रो में तीन तरीके की चीजें होती हैं। पॉसिबिलिटी क्या है कि आप गए घुसे और कोई सीट ना मिले, डिसअलाउड हो गए आप बिल्कुल तरीके से, क्योंकि भाई हिंड्रेंस हो जाएगा बैठोगे। अब कोई बैठा हुआ है उसके ऊपर बैठोगे तो पीट नहीं देगा आपको, अब कई बार क्या होता है कि एक इंटरमीडिएट भीड़ होती है, आप थोड़ा इधर उधर घूम के आगे टहल के देखो, अरे वहाँ एक सीट खाली, वहाँ बैठ जाते, तो that is like partial allowed, ठीक है। या कभी-कभी कोई महिला नहीं है पूरे उसमें, तो आप महिला सीट पे बैठ जाइए जब तक कोई महिला नहीं आती, पार्शियल अलाउड है, जैसे आएगी हट जाएँगे आप वहाँ पे, तो that kind of partial allowed. लेकिन कभी-कभी मेट्रो सु-, सुबह सुबह की हो या एकदम रात की हो या ऐसे आउट ऑफ या बहुत दूर की हो, सिटी की ना हो, तो वहाँ पे पूरी सीट खाली रहती है, आप आराम से अलाउड रहिए, जैसे फैलना है लेटिए, सोना है सोइए, चादर बिछा के बैठ जाइए, मर्जी आपकी, तो दैट इज लाइक अलाउड। तो रेड रीजन जहाँ पे कोई स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है, एटम्स ऐसे भांगड़ा कर रहा है एंड इट इज लाइक कि हाँ मैं इधर भी चला उधर भी चला, जाने कहाँ किधर चला, because there is no steric hindrance, that is the red region, ठीक है। वैसे रेड खतरे का साइन होता है, लेकिन रेड अलाउड रीजन है, इन्होंने कलर ही ऐसा रखा, ठीक है। और कमाल की बात है, ये रामाचंद्रन जी के पेपर का प्लॉट नहीं है, रामाचंद्रन जी के पेपर का प्लॉट एक ग्रेस कलर में था, ये किसी एक और बंदे ने पेपर में यूज किया, उस बंदे ने रेड ग्रीन रेड येलो और व्हाइट को रखा था, और फिर वही एकदम सेम यही रीजन के कलर को यूज करके Csir ने क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछा है। मैं बार-बार एम्फेसाइज इसलिए व्हाइट और रेड कर रहा हूँ क्योंकि Csir इस कलर पे क्वेश्चन पूछ चुका है, आपसे बताएगा भी नहीं, पूछेगा कि what is the red region represents in the Ramachandran plot. आप अगर इसको ग्रेस बना दोगे तो क्या हो जाएगा भाई, तो कोई ऐसा ऐसा Csir के क्वेश्चन मेकर्स भी है कि कलर के ऊपर भी क्वेश्चन पूछते हैं। अब जो एग्जाम आप यही सेम डिट्टो उठा के देखोगे, यही पिक्चर आया हुआ है Csir के एग्जाम में। मैं अभी क्वेश्चन कराऊँगा आज नहीं तो फिर हो सकता है कि मैं, क्योंकि सेकेंडरी स्ट्रक्चर के क्वेश्चन और इसके मर्ज होते हुए आएँगे, बट फिलहाल के तौर पे शो करूँगा मैं। तो दैट दिस व्हाइट रीजन जो है, ये आपके पास व्हाइट रीजन से क्या कहता है, व्हाइट रीजन बहुत क्लोज है, स्टीरिकली डिसअलाउड है। इसके बाद red regions no steric interference, एकदम अलाउड रीजन है, मोस्ट अलाउड रीजन। एंड उसके बाद आता है क्योंकि most residue fall within the red regions. And glycine का जो रेंज होता है, या आई रिपीट, कई लोग इस पे कंफ्यूज होते हैं कि ग्लाइसिन का रेंज, कई क्वेश्चन कई लिटरेचर में लिखा गया कि the range of glycine in the Ramachandran plot is maximum, लेकिन ग्लाइसिन का जो एरिया है, जो रेंज है, वो अलाउड रीजन में मैक्सिमम है। I repeat, the glycine range या glycine area is maximum, maximum in allowed region, ठीक है ना, क्या होगा, इन अलाउड रीजन, हर जगह नहीं है, जो अलाउड रीजन है उसमें ग्लाइसिन का प्रोबेबिलिटी या ग्लाइसिन का एरिया सबसे ज्यादा होगा, क्योंकि ग्लाइसिन के पास कोई साइड चेन है ही नहीं, सबसे छोटू सा अमीनो एसिड, क्या ही हिंड्रेंस होगा इसके भाई, ठीक है, सबसे छोटा अमीनो एसिड। हर ग्रुप में एक ऐसा जो है दोस्त होता है ना जो सबसे छोटा हाइट का होता है, उसको क्या ही दिक्कत है, किसी भी दो ट्रिपलिंग में भी बीच में बैठ के चल देता है, क्या दिक्कत है। दैट इज लाइक सबसे छोटू acid glycine, maximum possible area. इसके बाद आता है प्रोलीन।
जो अलाउड रीजन है उस अलाउड रीजन में जो मिनिमम एरिया होता है वो किसका होता है? प्रोलीन का। इसका जो रीजन है वो लीस्ट रीजन है या मिनिमम एरिया है। क्यों भाई? प्रोलीन अगेन, ग्लाइसिन सबसे फ्लेक्सिबल है तो प्रोलीन सबसे रिजिड है, ये हिलते डुलते ही नहीं है भाई। तो इनकी इस अलाउड जो येलो और रेड रीजन में जो सबसे कम रीजन होगा जिस अमीनो एसिड का वो है प्रोलीन का। तो ये सबसे रिजिड है भाई, सबसे टफ है। इन अपने आप को ये सख्त अमीनो एसिड बोलते हैं। ऐसे लोगों के साथ क्या होता है, ऐसे लोग सिर्फ और सिर्फ जो है वो मिनिमम रीजन के लिए जाने जाते हैं, कुछ नहीं मिलता भाई, ठीक है। 40 साल से बेचारा सिंगल है। इसके बाद बात करते हैं येलो रीजन्स, दैट इसमें क्या होता है, जैसे मैंने बताया कि कुछ रीजन्स थोड़े बहुत अलाउड रहेंगे, कभी-कभी फिर डिसअलाउड होगा, कभी अलाउड हो जाएगा। ये सम स्टेरिक क्लासेस, मतलब थोड़ा-थोड़ा स्टेरिक क्लासेस होता है, तो ऐसे को बोलते हैं सम अलाउड रीजन, मतलब थोड़ा बहुत अलाउड है। तो there are three regions in the Ramachandran plot. One is the white region that represents कि यहाँ पे एटम बहुत क्लोज है और ये एक स्टीरिकली डिसअलाउड एरिया है। The second region is the yellowish region that shows that कि there is some steric classes, मतलब थोड़े बहुत स्टीरिक क्लासेस है और they are the some allowed regions, मतलब कुछ कुछ पॉसिबल वैल्यूज होंगे। एंड इसके बाद आते हैं that is a red region जो कि स्टीरिकली अलाउड है, यहाँ पे कोई स्टीरिक क्लासेस नहीं है। और इन अलाउड या पार्शियल अलाउड रीजन में जो सबसे ज्यादा एरिया जिस अमीनो एसिड का होगा that is going to be the glycine, because of its flexible, they have, because of the flexibility या no side chain nature. And proline का एरिया उस अलाउड रीजन में मिनिमम होगा बिकॉज वो बहुत रिजिड है, उसका आर ग्रुप साइक्लिक होता है। तो ये है Ramachandran Plot के रीजन्स की बात। अब इन रीजन्स में जो है आपको कुछ स्ट्रक्चर्स मिलते हैं। ये जो स्ट्रक्चर शो किया गया है, this structure is of L type of amino acid. This structure is of L type of amino acid and this L type of amino acid में जब आप बात करते हैं तो आपके पास इधर की तरफ ये जो अपर राइट है, अपर राइट की तरफ मिलता है that is your left handed alpha helix. और अगर आप लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स को देखोगे तो लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, ठीक है ना। अब कोई यहां पे क्वेश्चन पूछ रहा है what is partial allowed, that is very interesting. जैसा मैंने बोला ना अभी कि if I say A is equal to B then you can not think that B is equal to A. इस सम अलाउड को ही दूसरे शब्दों में बोलते हैं पार्शियल अलाउड। अरे ये बताऊंगा तभी मानोगे क्या? सम अलाउड का मतलब क्या होता है? सम का मतलब कुछ, पार्शियल का मतलब कुछ। अब ये सिनोनिम्स पढ़ाता फिर मैं आपको। That is also known as partial allowed region. That is amazing personality you guys are showing. फिलहाल के तौर पे लेफ्ट, अब यहां पे देखो कि अपर राइट रीजन में left handed, left handed alpha helix पाया जाता है, और यहां पे अगर ये रीजन शो करते हो तो फाई भी पॉजिटिव है, साई भी पॉजिटिव है, यानी left handed alpha helix लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स में फाई और साई दोनों कैसे होंगे? लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स में फाई और साई दोनों ही पॉजिटिव होंगे। What about the right handed alpha helix? Right handed alpha helix में दोनों ही वैल्यू कैसे होंगी? फाई और साई नेगेटिव होंगे। तो phi and psi you can see here, तो I can say left handed alpha helix में phi as well as psi both are negative, both are negative, ठीक। तो दिस इज समथिंग, मैं इसका एक निमोनिक्स यूज करता हूं जिसको बोलते हैं आर एन एल पी, ठीक है, आर एन एल पी, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कि थोड़े से, या कहते हैं रोंदू न्यूमेरिकल पे लल्लू जी पसर गए, ठीक है। तो ये जो है बस बेसिक तौर पे कहानी चल जाती है। तो आर एन एल पी का बेसिक क्या है कि ये है आपके पास राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, उसके फाई और साई वैल्यू दोनों नेगेटिव होंगे, और लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स के लिए दोनों वैल्यू क्या होंगे? पॉजिटिव होंगे। दोनों वैल्यू क्या होंगे? पॉजिटिव होंगे, ठीक है। अब इनके ऊपर जब बात करते हैं तो हमारे पास जो बीटा शीट आता है वो यहां पे आता है। The beta sheet is in the upper left region, यहां पे आता है आपके पास beta sheet, beta sheet in the upper left region, and this beta sheet here, यहां पे एंटी पैरेलल भी आएगा, यहां पे पैरेलल भी आएगा। इसी रीजन में आपके पास कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स भी आते हैं। कोलेजन एक ट्रिपल हेलिक्स बनाता है जो कि यहां पे आता है। ये सारा का सारा जो है वो L type of amino acid के लिए ग्राफ है। एक बार फिर मैं बता दूं, in the L type of amino acid Ramachandran plot, white area disallowed, red area allowed, and the yellow area is some allowed और द पार्शियल अलाउड। इस अलाउड रीजन में glycine is maximum, allowed region में प्रोलिन इज मिनिमम। इस अलाउड रीजन के चार क्वाड्रेंट में लोअर राइट रीजन में कुछ नहीं होता है L type of amino acid protein के लिए। अगर मैं बात करता हूं तो लेफ्ट हैंडेड होगा अपर राइट में दोनों वैल्यू पॉजिटिव, राइट हैंडेड होगा आपके पास लोअर लेफ्ट में दोनों value negative, and the beta sheet parallel और एंटी पैरेलल होंगे आपके अपर लेफ्ट रीजन में, जहां पे एक वैल्यू पॉजिटिव होगी और वो होगी साई। यहां पे देखो ना, फाई की वैल्यू क्या शो करोगे, फाई की वैल्यू नेगेटिव और साई की वैल्यू पॉजिटिव, ठीक है, ये चीज हो जाएगा। तो यहां पे राइट हैंडेड नेगेटिव और आपके पास लेफ्ट हैंडेड पॉजिटिव होगा। तो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। इतना चीज मैं निमोनिक्स बता दिया, दिखा दिया, लिख दिया, सब कुछ बोल दिया, अभी भी कुछ कंफर्म कर रहा है कि राइट हैंडेड निगेटिव होगा ना सर? यस, ठीक है, थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं। अब ऐसे लोगों से कंफर्मेशन के ऊपर बातचीत की जा रही है। तो जैसा मैंने बताया कि आपके पास ये जो है प्लॉट कुछ इस तरीके से बन रहा था। अब इस प्लॉट के ऊपर जब बात करते हैं तो आपके पास देखो एक इस तरीके का कंडीशन बनता है। अब इसमें जो है आप Ramachandran Plot को कुछ ऐसा शो कर रहे थे। ये रीजन है आपके पास अपर राइट, ये है लोअर राइट, और ये है आपके पास लोअर लेफ्ट, और ये लोअर लेफ्ट है, ये है सॉरी अपर राइट है, ये है लोअर राइट है।
मैंने उल्टा सीधा बोल दिया, बट कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। Upper right, upper left, lower left and lower right. यहाँ पे होता है राइट हैंडेड, यहाँ पे होता है लेफ्ट हैंडेड, दोनों पॉजिटिव है ना, तो ये हो जाएगा लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, यहाँ पे होगा राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, यहाँ पे होगा बीटा शीट। ठीक है, ये कहानी होगी। <clears throat> अब ये किसके लिए मैंने बताया था? ये D type of amino acid के लिए बताया कि L type of amino acid के लिए बताया था? ये एल टाइप के बताया था। डी टाइप अमीनो एसिड्स के लिए जो है ये थोड़ा सा अलग होता है। ठीक है, तो जरा सा D type of amino acids के लिए थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं। और डी टाइप अमीनो एसिड्स के लिए आप करते क्या है, वो है डायगोनल अपोजिट। क्या करना है, डायगोनल आप इंटरचेंज करेंगे, डायगोनल एक्सचेंज करेंगे। डायगोनल एक्सचेंज क्या है जनाब, देखिए डायगोनल एक्सचेंज का मतलब है कि आप लो, अपर लेफ्ट को लोअर राइट से और अपर राइट को लोअर लेफ्ट से ऐसे डायगोनली इंटरचेंज करेंगे तो वो डी टाइप का हो जाएगा। मतलब अगर मैं इस तरीके से बनाऊं तो यहां पे आपके पास जो है वो केस बनेगा, और जब ये केस बना तो लोअर अपर लेफ्ट तो यहां पे है, अपर राइट तो यहां पे है, लोअर लेफ्ट यहां पे है, लोअर राइट तो यहां पे। जो स्ट्रक्चर यहां पे था, here beta sheet up, upper left में था, अब वो हो जाएगा बीटा शीट यहां पे लोअर राइट में, यहां से डायगोनली इंटरचेंज हो गया और ये वाला उधर चला गया। अब लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स पहले कहां था, अपर राइट में, जहां पे दोनों वैल्यू पॉजिटिव थी फाई और साई की। अब वो लेफ्ट हैंडेड कहां जाएगा, लोअर लेफ्ट में, और राइट हैंडेड किधर चला जाएगा, आपके अपर राइट में। लेफ्ट हैंडेड में अब दोनों वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी, राइट हैंडेड में दोनों वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी। This is the case. तो ये जो है वो आपके पास क्या है, this is the Ramachandran plot for the L and D type of amino acid. L और डी का यही केस जो है वो आपके पास आता है, इसको जरा ध्यान दीजिएगा। यही चीज मैंने यहां पे भी शो किया, ये क्वेश्चन आपके पास आया हुआ है। तो अब इस क्वेश्चन में आपके पास राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स, देखो L type of amino acids के लिए ये रहा। अब इस L type of amino acids के लिए जो है राइट हैंडेड इधर है, बीटा शीट इधर है, अपर लो अपर राइट अपर लेफ्ट में बीटा शीट, अपर राइट में लेफ्ट हैंडेड, लोअर लेफ्ट में राइट हैंडेड, इधर कुछ नहीं था। और जैसे ही आप इसको डी टाइप के लिए देखोगे, डायगोनल इंटरचेंज करोगे तो बीटा शीट इधर आ गया, ये जो लेफ्ट हैंडेड था वो अब इधर आ गया आपके पास लोअर लेफ्ट में, और राइट हैंडेड लोअर लेफ्ट से अपर राइट में चला गया। इसको बोलते हैं दैट एल और डी के लिए। ठीक है, तो ये कहानी जो है वो आपके साथ आ गया। अब ये जो है बेसिक तौर पे चीज चल रहा है, आपने गलत लिखा था भाई, अभी मैं, मैं बोल रहा हूं R N L P, R N L P जो है यहीं पे होगा। लेफ्ट हैंडेड के लिए दोनों वैल्यू फाई और साई वैल्यू दोनों ही पॉजिटिव होंगी, और राइट हैंडेड के लिए फाई और साई दोनों वैल्यू ही नेगेटिव होगी। आर के लिए नेगेटिव और लेफ्ट के लिए पॉजिटिव, निमोनिक्स गलत नहीं है, सही है। ठीक है, तो ये कहानी आपके साथ आ जा रही है।
तो ये आपने देखा, इसमें अब कई सारे फाई और साई के कुछ वैल्यूज को शो किया जाता है। अब इनमें जो है टर्न में type one, type two, I plus one, I plus two आपको जब टर्न में समझाऊंगा तभी क्लियर होगा। अभी ज्यादा जो है दिमाग पे जोर मत देना, नहीं तो घुटना दर्द करने लगेगा, ठीक है। तो अल्फा हेलिक्स के लिए देखो फाई और साई के लिए जो वैल्यू है माइनस फिफ्टी सेवन डिग्री और माइनस फोर्टी सेवन डिग्री। अगर ये दोनों minus forty seven minus forty seven है तो बताओ कौन सा अल्फा हेलिक्स है, राइट हैंडेड है लेफ्ट हैंडेड है? कौन सा है ये? राइट हैंडेड है। ये टेबल लिया गया है लेनिंजर से, लेकिन लेनिंजर में भी ये मेंशन नहीं किया है, ना टेबल के किसी लीजेंड में मेंशन किया है, ना टेबल के ऊपर मेंशन किया है। अब बच्चा मान के चलेगा कौन? बच्चा ऐसे ही पढ़ लेगा, लेगा टेंशन में। ये राइट हैंडेड है तभी दोनों नेगेटिव है। लेफ्ट हैंडेड के लिए ये वैल्यू सिर्फ पॉजिटिव हो जाएगी, वैल्यू नहीं बदलती है। अगर मुझे यही लेफ्ट हैंडेड के लिए करना रहता तो क्या हो जाता ये, अगर मैं लेफ्ट हैंडेड की बात करता तो फाई की वैल्यू प्लस फिफ्टी सेवन डिग्री हो जाता और साई की वैल्यू प्लस फोर्टी सेवन डिग्री, ठीक है, ये कहानी। अब plus fifty seven plus forty seven की कहानी होगी। इसके बाद अब बात करते हो एंटी पैरेलल बीटा शीट में देखो माइनस वन थर्टी नाइन है, ये देखो माइनस है फाइव और साई पॉजिटिव है, one thirty nine one thirty five, इससे बीस कम कर दो तो इसमें वन हंड्रेड नाइनटीन और इसमें बीस कम कर दो तो लगभग एक सौ पंद्रह एक सौ तेरह के आसपास है। तो पैरेलल और एंटी पैरेलल में बीस का डिफरेंस आ जाता है, एक सौ चालीस एक सौ पैंतीस माइनस प्लस एक सौ बीस एक सौ तेरह। अब इसमें वैल्यू में कुछ डिफरेंसेस हो सकते हैं, ये ऐसा नहीं कि एक सौ उनतालीस यानी वन थर्टी नाइन लिखा तो वन थर्टी नाइन ही होगा, और यहाँ पे मैंने minus forty seven plus forty seven लिखा तो वही होगा। अरे इसको अप्रोक्सीमेट देखोगे तो ये प्लस सिक्सटी भी हो सकता है और ये प्लस फिफ्टी भी हो सकता है। अब इसके लिए धरना देने नहीं बैठ जाना, दिस कैन बी स्लाइटली जो है वेरी कर सकता है, दो तीन चार वैल्यूज ऊपर नीचे हो जाएंगे तो उसके लिए परेशान नहीं होना, क्वेश्चन आपको ऐसे दिए जा सकते हैं। आपको जो पैटर्न मैंने बताया उसको ध्यान रखना है। कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स की जो पोजीशन थी वो जहां बीटा शीट होता है वहीं पे होता है, और इसीलिए इसकी जो फाई की वैल्यू है नेगेटिव है और साई की वैल्यू पॉजिटिव है। मैं टर्न के कुछ पोजीशंस को शो किया हूं और टर्न के पोजीशंस में किसी का माइक ऑन है बंद कर लेना भाई। टर्न में आई प्लस वन के लिए जो दोनों वैल्यू नेगेटिव है माइनस सिक्सटी माइनस थर्टी, यानी जहां पे आपके पास जो है माइनस माइनस वैल्यू यानी जो राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स है वहीं पे आपके टर्न भी पे आ जाएंगे। अगर इसके बाद आई प्लस टू की बात करूं तो देखो माइनस नाइनटी और जीरो है, मतलब बॉर्डर पे पाया जाएगा। जीरो का मतलब ये जो है साई यानी कि वाई एक्सिस वाले उसको जीरो करोगे, एक्स में माइनस नाइनटी हो जाएगा। इसके बाद जो है बीटा टर्न की बात करते हैं तो आपके पास कुछ ये वैल्यूज है। तो इस तरीके से कुछ वैल्यूज को आप ड्रॉ कर सकते हो और चीजों को शो कर सकते हो। अब कैसे जो है इन चीजों को ड्रॉ कर सकते हो, कैसे जो है वो ध्यान रख सकते हो, यहीं पे मैं थोड़ा सा शो करने की कोशिश कर रहा हूं। अब आपके पास कोई एक वैल्यू है इस तरीके से फाई और साई को ध्यान दीजिए, ये जीरो है और जीरो से लेके इधर की तरफ प्लस का एक स्केल होगा, ऊपर की तरफ प्लस का एक स्केल होगा। जैसे मुझे अगर शो करना हो प्लस फिफ्टी सेवन और प्लस फोर्टी सेवन, तो देखो प्लस यहाँ पे इस तरफ आप जो है प्लस फाइव शो करोगे, इधर की तरफ माइनस फाइव शो करोगे, यहाँ पे जो है प्लस साई शो करोगे, यहाँ पे माइनस साई शो करोगे। अब यहाँ पे देखो फाइव और साई दोनों नेगेटिव है, फाइव की वैल्यू माइनस फिफ्टी सेवन है। अब मैं फाइव की वैल्यू बात करूंगा तो ये लगभग लगभग मैं माइनस फिफ्टी सेवन पे जाऊंगा, ठीक है, यहां से माइनस फिफ्टी सेवन पे आप गए और उसके बाद वाई एक्सिस पे जो है आप माइनस फोर्टी सेवन पे जाएंगे, तो इससे जो है यहां से और यहां पे जाएंगे एक ये पॉइंट मिलेगा। दिस रीजन, ये जो रीजन है यही रीजन क्या होगा आपके राइट हैंडेड अल्फा हेलिक्स का होगा। दैट्स द केस, ठीक है। वैसे ही अगर इसका मिरर इमेज देखोगे तो ऊपर की तरफ जाओगे प्लस फोर्टी सेवन और इधर की तरफ जो है प्लस फिफ्टी सेवन। सेम इसका मिरर इमेज जो यहां पे पॉइंट आएगा, ये रीजन जो होगा वो लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कुछ कुछ, ठीक है। सिमिलरली जब आप इसकी बात करते हो बीटा कॉन्फॉर्मेशन या बीटा शीट के लिए पैरेलल या एंटी पैरेलल, तो देखो अब आपके पास जो है फाइव वैल्यू है वो नेगेटिव है और नेगेटिव में माइनस वन फोर्टी है, तो यहां से लगे लगभग माइनस वन फोर्टी यहां पे आओगे, माइनस वन थर्टी नाइन या माइनस वन फोर्टी अगर मैं बोलूं तो इसके बाद अब इसमें साई जो है प्लस वन थर्टी फाइव है भाई लगभग यहां पे, तो ये जो है इसको ऊपर लेके जाओगे ऐसे ऐसे, इसको यहां से एक्स, ये जो एरिया है वो हो जाएगा एंटी पैरेलल बीटा शीट का। अब इसी से थोड़ा सा पहले 119 पे लगभग, मतलब 120 पे माइनस पे और प्लस 115 या 113 पे, इस पे जो है थोड़ा सा अब ये करोगे तो ये जो रीजन आएगा वो पैरेलल का आएगा, उसी के जस्ट इस तरीके से, ठीक है। अब कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स को देखो तो ये माइनस फिफ्टी वन है, मतलब ये जो माइनस फिफ्टी सेवन है इसी के बगल में माइनस फिफ्टी सेवन आएगा, माइनस फिफ्टी वन आएगा, और इस माइनस फिफ्टी वन से जो साई की वैल्यू है प्लस वन फिफ्टी थ्री, मतलब यहाँ पे भाई ये वैल्यू जो है यहां से ऐसे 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 करोगे तो यहाँ पे जो रीजन आएगा वो आएगा कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स का, देखो लाइक दिस वन। ऐसे ही आप बीटा टर्न को देखोगे माइनस सिक्सटी माइनस थर्टी, मतलब माइनस सिक्सटी आप यहाँ पे जा रहे हो, लगभग फाइव जो है वहीं पे है, लेकिन यहां से माइनस फोर्टी सेवन नहीं माइनस थर्टी पे जा रहे हो, तो ये जो रीजन हो जाएगा वही हो जाएगा टाइप जो वन है वो टर्न का हो जाएगा। वैसे ही जब आप टाइप टू टर्न की बात करते हो तो देखो ये minus sixty plus one twenty है, माइनस सिक्सटी प्लस वन ट्वेंटी का मतलब फाइव की वैल्यू माइनस कर दो, माइनस सिक्सटी हो गया, और उसके बाद साई की वैल्यू प्लस वन ट्वेंटी है तो ऊपर चले गए, तो ये लगभग वन ट्वेंटी आपके इस रेंज में आएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा टाइप टू टर्न हो जाएगा।
सी इस तरीके से जो है वो आपको दिख रहा है। तो इस स्केल से नीचे टाइप वन है, इसके ऊपर टाइप टू टर्न है, और ऐसे आप पूरे स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ करते हो। तो ये जो है इस ज्यादातर बुक्स में आपको ऐसा डायग्राम मिलेगा, व्हाइट, येलो और रेड वाला, थोड़ा सा इंफॉर्मेशन है। उसके बाद कुछ बुक में थोड़ा और एडवांस करते हैं, इतनी चीजों को दे देते हैं। उसके अलावा अगर बुद्धि का और परिचय देना है तो ये virendra singh का डायग्राम देख लेना, इसमें सब कुछ दे दिया है मैंने, एल टाइप के लिए भी और डी टाइप के लिए भी, उसके साथ पूरे जो है पैटर्न को शो कर दिया मैंने। यहां पे देखो anti parallel beta sheet, parallel collagen triple helix, left handed alpha helix, right handed type one beta turn I plus one, type one beta turn I plus two, type two I plus one I plus two, उसके बाद पाई हेलिक्स, उसके बाद बीटा हेलिक्स, जो कि इतना टेबल और इस ऐसा Ramachandran आपको कहीं मिलेगा ही नहीं, वो सब मैंने इस पे शो कर दिया। कलर के हिसाब से मैच करोगे सारी चीजें मिल जाएंगी। जैसे अगर आपको ढूंढना है टाइप टू टर्न, देखो आई प्लस वन वाला, यहां देखो ये हो जाएगा माइनस सिक्सटी और प्लस वन ट्वेंटी, इस तरीके का केस आप शो कर सकते हो। यहां से जो है ये माइनस सिक्सटी इधर और ये जो हो जाए प्लस वन ट्वेंटी, देखो लगभग। तो दिस इज द केस। आप सब कुछ जो है इसके अलग-अलग के लिए कलर्स बॉय है, कौन कहां पे ढूंढ लेना। और ये वैल्यूज दिमाग में होनी चाहिए, वैल्यूज नहीं होगा तो फिर क्वेश्चन गड़बड़ाएगा। अब वैल्यूज दिमाग में होनी चाहिए, मर्जी है रख, रखना है रखो, नहीं रखना है नहीं रखो, आपकी मर्जी। कोई पूछे कि सर ये याद करना पड़ेगा, तो अब याद करना है कि थोड़ा सा लॉजिकली विजुलाइज करना है, रिकॉल करना है, ये आपकी मर्जी है, ठीक है। अब चतुर रामालिंगम बनना है तो बन सकते हो। और उसी को ये मैंने जो शो किया वो एल टाइप के लिए है, इसलिए इस क्वाड्रेंट में जो है कोई स्ट्रक्चर आप नहीं शो कर रहे हैं। जैसे डी टाइप शो कर दूंगा वो उसका मिरर इमेज आ जाएगा, तो जो इधर सब थे वो उठ के इधर आ जाएंगे, जो इधर थे इधर वाले इधर चले गए और इधर वाले इधर आ गए, like this one. So this is your D type one. तो ये डी का ग्राफ है with all the values. Values L और डी में वेरी नहीं करेगा, आई रिपीट, एल और डी में जो वैल्यूज होंगी वेरी नहीं करेंगी, सिर्फ साइन क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पहले देखो एंटी पैरेलल में यही वैल्यू क्या था, माइनस में था फाइव और साई जो है पॉजिटिव था। अगर देखोगे तो ये माइनस वन फोर्टी था, ये प्लस वन थर्टी फाइव था in the L type of amino acid. D type में ये अब प्लस हो जाएगा वन फोर्टी और ये माइनस वन थर्टी फाइव है। The sign is going to be reverse क्योंकि वो डायगोनली इंटरचेंज हो रहा है। तो बस बस इतनी सी हो जाएगी। इतनी बात समझ में आई क्या? ठीक है, तो ये रही आपके पास प्राइमरी स्ट्रक्चर और Ramachandran Plot की कहानी। कुछ कुछ चीजें अब मैं आपसे पूछने जा रहा हूं और फटाफट मुझे बताइए। पहला क्वेश्चन, Type 1 beta turn third quadrant में आएगा। ये एक्सेप्शन है, किसने बोला एक्सेप्शन है? Phi and psi value for L amino acid right handed helix के लिए दोनों वैल्यू क्या होगी? राइट हैंडेड हेलिक्स के लिए एल जो है नेगेटिव होगी। आर एंड एल पी अभी बताया था, phi and psi both are going to be negative. ये बताओ, on the Ramachandran plot L alanine L proline will plotted, what is the statement that is correct? L alanine occupy the greatest area, all amino acid will occupy the same area, L-alanine and glycine will occupy the similar area, smallest area of the proline. जो डी स्टेटमेंट है that is going to be the correct. अभी मैंने चीख चीख चिल्ला चिल्ला के बताया, लेकिन कुछ लोग अभी भी सी पे अटके हुए हैं कि एल एलेनिन और ग्लाइसिन का ऑक्यूपाई सेम सिमिलर एरिया, मतलब कौन बोला है स्टेटमेंट, कहाँ बोला है, अब मुझे समझ में नहीं आता। मैंने बोला ग्लाइसिन मैक्सिमम है, प्रोलीन मिनिमम है, तो ग्लाइसिन और एलेनिन बराबर हो जाएगा। वाह मेरे दोस्त, that is very amazing response. The position of collagen triple helix in the Ramachandran plot, चार क्वाड्रेंट थे, उसमें कोलेजन ट्रिपल हेलिक्स कहां आता था? टॉप और लेफ्ट। क्या आएगा? टॉप लेफ्ट आएगा, ठीक है। इसके बाद next question, the area allowed region in the Ramachandran plot will be least for L proline, ठीक है। कुछ बुक्स में मैं आपको बता दूं, कुछ बुक्स में जो है ये आंसर दिया हुआ होगा, वो गलत है। Right answer is L proline. L proline मैं इसके ऊपर कई लिटरेचर पढ़ चुका हूं, लेकिन इसका सही आंसर है एल प्रोलीन। एसिटाइलेटेड और मेथाइलेटेड अमीनो एसिड, यानी जो मॉडिफाइड अमीनो एसिड्स होते हैं उनका एरिया Ramachandran Plot में कम होता है, नो डाउट, लेकिन एल प्रोलीन से कम नहीं होता, एल प्रोलीन मिनिमम ही होगा, ये ध्यान रहे। नेक्स्ट, अल्फा हेलिकल कॉन्फॉर्मेशन बोल दिया है, नहीं बताया है, तो मान के चलोगे राइट हैंडेड है। आंसर क्या होगा? ए होगा। अल्फा हेलिक्स में जो सबसे मोस्ट कॉमन फॉर्म होता है वो होता है ए, आपका राइट हैंडेड, और जब राइट हैंडेड होगा तो अल्फा हेलिक्स राइट हैंडेड में दोनों नेगेटिव होंगे। कुछ तो बड़े बुद्धिमान है इसका सी आंसर बता रहे हैं, मतलब मैं चुल्लू भर पानी भी नहीं दूंगा डूब मरने के लिए, ऐसे ऑप्शन चूज करने के लिए, जिसके लिए ये चूज कर रहा है, मतलब राइट हैंडेड और लेफ्ट हैंडेड दोनों ही मिक्स कर दे रहा है, मतलब हद होती है ऑप्शन चूज करने की भाई। आंसर इज ए, not the C. और ये सी वही चूज करा है जिसके दिमाग में अभी कचरा निकला नहीं है, ठीक है ना। जो पूरा, जो जितने भी रिपीटर्स है वही सी बोलेंगे क्योंकि वो ये पढ़ के आए हुए हैं, और ये आंसर होगा। क्यों? क्योंकि ये, ये लेफ्ट और राइट दोनों कॉम्बिनेशन है और दोनों एक साथ नहीं होते हेलिक्स। जब भी होगा तो या तो लेफ्ट होगा या राइट होगा, और right is the most common. अगर कुछ ना दिया हो तो डिफॉल्ट केस में राइट मानते हो और वही लेके सॉल्व कर भी करोगे। और आगे ऐसे दो तीन जगहों पे आएगा जहां पे आपको कुछ नहीं दिया होगा और राइट लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। एक ये है question. In a 30 residue peptide, the dihedral angle phi and psi has been determined by the one or more methods. When their values are examined in the Ramachandran plot, it is. अगर Ramachandran Plot में क्या है कि not possible for phi and psi value to be distributed in the helical as well as beta sheet, ये तो गड़बड़ है, आराम से बता सकते हैं। Possible that phi and psi value are, are all in helical region, although circular dichroism spectral studies indicate beta sheet. क्या बात है, सर्कुलर डाइक्रोइज्म एक ऐसी टेक्निक है जो उसको बीटा सीट बता रहा है और वो फाई और साई वैल्यू उसकी अल्फा हेलिकल में आ जाएगी। लोग सेकंड ऑप्शन चूज कर रहे हैं, that you guys are amazing. Possible to conclude that peptide is entirely amino acid, ये स्टेटमेंट भी दिया था कि कंक्लूड कर सकते हैं। क्या, क्या कर रहे हो यार, मतलब सी आंसर होगा इसका, ठीक है। और चैट बॉक्स में जो आप लोग यहां से बी बोलते हो और वहां पे चैट बॉक्स में आपका लोग सुन के जो है आंसर बी दे दे रहा है, अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं कर रहा है। ये वही लोग होते हैं जिनको नकल करने के लिए अकल चाहिए होती है, बट क्या बताऊं मैं, ठीक है। एक ये क्वेश्चन है उसी से मिलता जुलता, क्या होगा आंसर? थर्ड होगा।
देखो, choose the correct statement about the peptide in Ramachandran plot. Correct statement choose करना है। Peptide that are unstructured will have all the backbone angle in disallowed. कोई पेप्टाइड जो अनस्ट्रक्चर्ड है उसके सारे बैकबोन डिसअलाउड हो ये जरूरी नहीं है। हो सकता है कि उसका कुछ रीजन अलाउड हो कुछ ना हो, ये क्या जरूरी थोड़ी कि वो उसका सब डिसअलाउड ही हो जाएगा। It is not possible to conclude whether two peptide adopts entirely helix और entirely beta sheet, ये तो गड़बड़ है। It is possible, it is not, अगर यहां नॉट नहीं होता तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाता, सही हो जाता। The occurrence of beta turn conformation can be deduced, deduced का मतलब है can be identified. The answer is going to be C, and the sequence of peptide bond can be deduced. Sequence थोड़ी पता करते हैं Ramachandran Plot से, उससे तो सेकेंडरी स्ट्रक्चर पता करते हैं। और कुछ चैट बॉक्स में आंसर जो है मेरे बोलने के बाद या किसी के बोलने के बाद क्यों बता रहे हो, पहले आने चाहिए आंसर, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फाई और psi values of alpha strand composed of all D amino acids will mainly occupy. अब देखो अगेन इसमें अल्फा स्ट्रैंड बोल दिया है, ये अल्फा नहीं होगा बीटा स्ट्रैंड होगा, गड़बड़ है यहाँ पे, ये गड़बड़ है, याद रहे कि इसको ये this is not going to be the alpha, ये बीटा स्ट्रैंड है। आप बताओ, लेफ्ट होता तो ये किधर की तरफ था, अपर लेफ्ट की तरफ था। अगर एल टाइप, ये देखो इन्होंने किससे बोला, डी अमीनो एसिड से बोला। अगर एल अमीनो एसिड का होता तो क्या होता, वो अपर लेफ्ट में होता, लेकिन डी का है तो इसलिए कहां होगा, लोअर राइट में होगा। और Csir वाले इतनी जो है गेम खेलते हैं, इतने मजे लेने के बोर्ड में होते हैं कि पहला ऑप्शन ही अपर लेफ्ट रखेगा, बच्चा तुरंत कहेगा हाँ रे अपर लेफ्ट, और फिर उसके बाद कट जाएगा, नेगेटिव नंबर्स, ठीक है। चलो अब इसके बाद एक क्वेश्चन सॉल्व करो। ये मल्टीपल स्टेटमेंट्स के साथ मर्ज किया गया है, वैसे तो पह-, पुराना कॉन्सेप्ट इसमें यूज होगा, मतलब ये पूरा रामाचंद्रन का नहीं है, एक ही स्टेटमेंट सिर्फ रामाचंद्रन का है, लेकिन उससे आप कम से कम करेक्ट इनकरेक्ट तो दिखा सकते हो। क्या होगा answer? Ramachandran plot acetyl L, देखो एल अमीनो एसिड है और उसके बाद डी अमीनो एसिड है, क्या ये दोनों आइडेंटिकल होंगे?
नहीं होंगे, या आइडेंटिकल नहीं होंगे। Iron is a transition metal but calcium is not, ये भी गड़बड़ है। आयरन जो है ट्रांजिशन मेटल है, कैल्शियम भी कर सकता है। Side chain of pKa of L glutamate and D glutamate will not be identical, सही है। एल और डी का जो साइड चेन है वो आइडेंटिकल नहीं, साइड चेन ऑफ पीके है कि नहीं? अरे गड़बड़ है भाई, साइड चेन का पीके एल और डी से क्या लेना देना है? साइड चेन का पीके क्या एल और डी पे निर्भर करेगा? नहीं करता, तो इससे कोई लेना देना विल नॉट बी आइडेंटिकल, गड़बड़ है। जो आंसर होना चाहिए वो क्या है? Hydrogen bond are fundamentally van der Waals, ये मैंने बताया था, क्लासिफाई भी किया था अगर याद आ रहा हो तो, ठीक है। देखो यही वाला क्वेश्चन है, ऐसा डायग्राम बना दिया, ये वैसे बनाया गया है, ऐसा क्वेश्चन जो है वो एग्जैक्टली जो येलो वाला डायग्राम तो पूछा गया। बताओ इसको फटाफट, अभी फरवरी 2022 का क्वेश्चन है ये। मेरे क्लास में कोई क्यों नहीं बोलता सर बस करो, बस हो गया? मैं तो चाहता हूं कोई बोले, मौका मिले मुझे किडनी तोड़ने का। क्या होगा आंसर इसका? The Ramachandran plot, the Ramachandran plot graphically shows which combination of torsional angle phi and psi of amino acid residue con contained in a peptide are possible. Examinations of the plot below shows that the only certain regions of the conformational space are permissible. Why all or the theoretical combination of phi and psi is not possible? सारे combination possible क्यों नहीं होते? Two atoms cannot occupy the same space. The geometry of peptide bond that links two amino acid re re restrict the phi and psi angle. गड़बड़ है ये। Beta sheet and alpha helices determine the allowed region of conformational space and the tertiary fold of peptide. Answer क्या हो जाएगा इसका? जो अलाउड स्पेस का रीजन है वो कौन डिसाइड करता है? बीटा और अल्फा, ठीक है ना। तो ये चीज जो है डिटरमाइन करते हैं, इसलिए कुछ ही रीजन जो है वो आपके आते हैं यहाँ पे। ये सारे जो क्वेश्चन थे उन पे नंबर लिखे गए हैं और उस नंबर के हिसाब से इसका आंसर किया है। जब प्रैक्टिस करो तो देख लेना अगर क्रॉस चेक करना हो तो। एक क्वेश्चन ये है, GATE का है, वैसे CSIR का नहीं है बट मैं दिखा दे रहा हूं। बताओ किसका आंसर? सी आंसर होगा इसके प्रीवियस क्वेश्चन का, और बाकी मैंने आंसर की दे दिया है, आप देख लेना।
किसमें लिखा हुआ है? अच्छा 19 वाले में। देखो ये भी हो सकता है, देखो दोनों रीजंस है। अब दो चीजों के ऊपर जब मैं बात करता हूं, एक give me one second chat, ठीक है, तो इसका सही आंसर वैसे मैं वो सोच रहा था नॉट ऑक्यूपाई। इस क्वेश्चन को जरा एक बार ध्यान से पढ़ो, ठीक है ना। जब ध्यान से पढ़ोगे तो the Ramachandran plot graphically of amino acid content in peptide are possible बताता है कि कौन certain regions of the conformational space are all theoretical combinations of phi and psi is not possible. Psi value possible क्यों नहीं है? तो द मेजर रीजन हम देखो, beta sheets and alpha helixes determine the allowed region of conformational space. मतलब शो करूं थोड़ा ध्यान रखना, तो ये स्टेटमेंट मैंने ऊपर भी शो किया था, उसको थोड़ा सही कर देना। कहां पे मेंशन किया था मैंने? हम बीटा और अल्फा जो है डिटेक्ट ये बता सकते हैं। ये जो स्टेटमेंट मैंने यहां मेंशन किया है beta sheet and alpha helixes क्यों नहीं होना चाहिए, इसके पीछे रीजन समझो, क्योंकि अलाउड और बेसिक तौर पे आपके किस पे डिपेंड करते हैं, जबरदस्ती का जो है वो लिखा गया है। स्टेटमेंट को देखो, थोड़ा इस चीज को रेक्टिफाई करना। मैंने जब आप चर्चा करते हो तो जब ये एंगल, जैसे आप सीधी सी बात है, आप सोचो, और जब सेम रीजन पे ऑक्यूपाई बेसिक तौर पे नहीं करेंगे तभी तो हर रीजन एंट्रेंस, कुछ रीजन अलाउड होते, कुछ डिसअलाउड होते। तो इसका जो सही चाहिए ए ही होगा, ठीक है।
सी मत मरना, नहीं तो मेरी भी किडनी टूटेगी आपकी भी टूटेगी, बिकॉज द टू, ठीक है। तो इस वजह से जो है ये कहानी आपके साथ। एक क्वेश्चन जो मैंने दिया था, ये क्वेश्चन है, ये देख लो, रामचंद्रन का GATE में आया हुआ है। अब इसमें जो है जो एक्स होगा वो बीटा शीट होगा, वाई जो है वो आपके पास दोनों हैंडेड होगा यहाँ पे, और ये लेफ्ट हैंडेड अल्फा हेलिक्स होगा, and Y should be the right handed और Z should be the left handed. चलो।